हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आपका वीडियो नंबर 605 में। और मैं अजय परमार आज आपके सामने ये एक बहुत ही ज़बरदस्त VBA code share करने जा रहा हूँ, और जिसमें हम क्या करेंगे कि जो आउटलुक की ईमेल्स हैं और उनमें जब आपको जो अटैचमेंट्स आती हैं, आप उनको कैसे एक मैक्रो के थ्रू आप अपने डेस्कटॉप पे, डी ड्राइव पे, जहाँ भी आप उनको रखना चाहें रख सकते हैं। सिर्फ बटन क्लिक करेंगे और सारी फाइल्स आउटलुक की जिस भी folder पे आप काम करना चाहते हैं वहाँ से एक्सट्रैक्ट होके आपके डेस्कटॉप पे आ जाएंगी। ठीक है, तो ये चैनल की प्लेलिस्ट है Excel, Excel VBA, Access front end और एक्सेस VBA और Outook vba का। ये आप पॉज करके नोट कर सकते हैं और इसको इस सीक्वेंस में देखना शुरू करें। वीडियो का कोई भी नंबर हो, आपने उस पर नहीं जाना है, प्लेलिस्ट का सीक्वेंस देखें और हर प्लेलिस्ट में 5, 10, 15, 20, 25 ऐसे आपको वीडियोस मिलेंगे। वो वीडियोस ऑटोमेटिकली सीक्वेंस में डले हुए हैं, तो उसी के तरीके से आप उसे देखें और यहाँ से आप इसको लर्न कर सकते हैं।
तो आइए अब बात करते हैं कि आज जो हम चीज़ करने जा रहे हैं उसके बारे में थोड़ा सा इंट्रो ले लेते हैं। कोड मैं आपको दिखाऊंगा, कोड बिल्कुल तैयार पड़ा हुआ है, बहुत ही ज़बरदस्त कोड है। अब जैसे ये मेरे पास एक आउटलुक अपना ईमेल है, ये हम अपने ऑफिस में यूज़ करते हैं, आप सब भी यूज़ करते होंगे। अब हमें करना ये है कि इसके इनबॉक्स में जाना है और इसके इनबॉक्स folder में, folder कोई भी हो सकता है गाइस, folder आपका सब folder भी हो सकता है, मैं वो भी आपको बता दूंगा कि अगर सब folder पे आप अपने किसी folder में काम कर रहे हैं तो वो कैसे होगा। और इनबॉक्स हो सकता है, ड्राफ्ट हो सकता है, सेंट आइटम, कोई भी folder, ठीक है। मान के चलते हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे इनबॉक्स की। अब आपके पास ये इतनी सारी ईमेल्स हैं, इन ईमेल्स में हमें ये करना है कि एक एक करके जाना है और चेक करना है कि किसमें अटैचमेंट है, ठीक है। जिसमें अटैचमेंट है उसमें कितनी अटैचमेंट्स हैं, 2 हैं, 3 हैं, 4 हैं, 1 है, जितनी भी हों हम सारी की सारी वहाँ से एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, ठीक है। जैसे अभी आप अगर ये मेरा ईमेल देखें, यहाँ पे ये अटैचमेंट का साइन आपको दिख रहा है। जैसे मैं इसको ओपन करता हूँ तो आप इसको ओपन करेंगे तो आप देखें इसमें एक फाइल है डेनिस, ठीक है। तो ऐसी कुछ ईमेल्स हैं जिसमें 2 फाइल्स भी हो सकती हैं, जिसमें 3 भी हो सकती हैं। तो ये हम श्योर नहीं है इसके बारे में, ये तो जब कोड चलेगा वो अपने आप सारा कुछ देख लेगा। तो ये हमारा टास्क है। अब कोड मैं आपको दिखाता हूँ, ये छोटा सा कोड है, आप देख रहे हैं मेरे ख्याल से 10-12 लाइंस का कोड होगा, लेकिन सारा कुछ इसी में है, सारा कुछ हम इसी से करेंगे, ठीक है। अब लेकिन मैं हमेशा अपने वीडियोस में बहुत अच्छे तरीके से कोशिश करता हूँ कि आपको एक्सप्लेन करूँ, तो मैं सिर्फ आपको ये कोड यहाँ पे नहीं दिखाऊंगा, हम इस पे बात भी करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, जिन लोगों को VBA का बहुत बेसिक नॉलेज है और जिन लोगों को VBA का बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, सभी के लिए, और जिनको नॉलेज है, अच्छा नॉलेज है, उनके लिए तो ये वीडियो है ही है। लेकिन जिनको बेसिक या जिनको ज़्यादा आइडिया नहीं है वो भी इसको ज़रूर देखें, क्योंकि क्या होगा जब आप चीज़ें देखेंगे जितनी ज़्यादा आपको समझ कम आएगा, लेकिन आप उसको एटलीस्ट ये देख पाएंगे कि इससे हो क्या रहा है, आपको उसकी पावर, उसकी स्ट्रेंथ का पता लगेगा, ठीक है। और वैसे भी एक ऐसा कोड है, आपको VBA नहीं भी आता हो, आप अपने ऑफिस में ज़रूर इसको यूज़ कर सकते हैं और ये आपके घंटों सेव करेगा। तो हम आउटलुक एप्लीकेशन के साथ इसको कनेक्ट करने जा रहे हैं Excel VBA को, ठीक है। अब देखिए क्या होता है कि जब आप आउटलुक के साथ काम करते हैं तो Excel VBA को ये नहीं पता होता कि आउटलुक क्या है जब तक आप उसको बताएं ना, ठीक है, क्योंकि हम एक्सेल में बैठे हुए हैं तो हम एक एक्सटर्नल एप्लीकेशन के साथ बात करने जा रहे हैं। तो एक्सटर्नल एप्लीकेशन से बात करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है गाइस, जब आप VBA में आते हैं, यहाँ पे विजुअल बेसिक पे क्लिक करके, ये तो आप सभी को पता ही होगा, आप इंट्रोडक्शन सीरीज भी मेरा देख सकते हैं, VBA introduction series का प्लेलिस्ट है। अगर आपको बिल्कुल नहीं आता उसमें आप पहले एक दो वीडियो ज़रूर देखें, ठीक है, आपको काफ़ी उससे अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। आप टूल्स में जाएं और रेफरेंस में क्लिक करें, ठीक है। टूल्स में रेफरेंस में जब आप क्लिक करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे एक माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक की लाइब्रेरी है जो मैंने चेक मार्क की है, ये बाय डिफॉल्ट ऐसे होगी, ये नहीं होगी यहाँ पे। मैं दोबारा आपको दिखाता हूँ, ये देखिए आपको चार लाइब्रेरीज यहाँ पे सिलेक्टेड मिलेंगी, उनको बिल्कुल नहीं हम छेड़ेंगे, ये बाय डिफॉल्ट लाइब्रेरीज हैं, इनको ऐसे ही रहने दें। आप यहाँ पे एम प्रेस करें और नीचे माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक को ढूंढें, ठीक है। ये सारे आपके अल्फाबेटिकली सॉर्टेड हैं तो आपको बहुत ईजी होगा इनको ढूंढने में। तो ये माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक 16.0 लाइब्रेरी आ गई, इसे मैं चेक मार्क करने जा रहा हूँ। ओके करने के बाद एक बार दोबारा ज़रूर चेक कर लें टूल रेफरेंस में कि वो लाइब्रेरी एक्टिवेटेड हुई है कि नहीं। अगर वो एक्टिवेटेड है वो आपको दिखना शुरू हो जाएगी ऊपर। और ये 16.0 आप लोगों के माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा क्योंकि आपके पास अगर अलग वर्जन है, मैं 2016 एक्सेल यूज़ करता हूँ तो ये 16.0 इसीलिए आ रहा है। अगर आप 2013 यूज़ कर रहे हैं तो ये 15.0 होगा, और उसी तरह अगर आप 2010 कर रहे हैं तो 14.0 होगा। तो नंबर पे नहीं जाना है गाइस, बस आप इसको एक्टिवेट कर दो, ठीक है। इसको एक्टिवेट करने से क्या होता है कि आप Excel VBA को ये बताने जा रहे हो कि हमें आउटलुक एप्लीकेशन से बात करनी है, ठीक है, उससे मिलना है क्योंकि हमें कुछ उससे डील करनी है। तो डील कैसे होगी, जब आप उसको बताएंगे कि भाई मैं इनको जानता हूं और मुझे यहाँ आप लेके चलें, मैं इनका एड्रेस जानता हूं, ठीक है। एक तरह से जैसे आपने कोई कैब हायर कर ली, आप अपने फ्रेंड के जा रहे हैं, ठीक है, कैब वाले को तो नहीं पता कहाँ जाना है जब तक आप उसे एड्रेस नहीं बताएंगे, लेकिन जब आप एड्रेस बता देंगे कैब वाला आपको लेके जाएगा, बिल्कुल लेके जाएगा, राइट। तो इसी तरीके से आप Excel VBA को बता चुके हैं इस स्टेप से कि मैं आउटलुक एप्लीकेशन से डील करने वाला हूं, मैं आउटलुक एप्लीकेशन से अपना जो है कोड बनाने जा रहा हूं। तो वो आपको कैसे करना है, ये आप दो लाइंस लिखेंगे, dim o as outlook dot application set o equals to new outlook dot application। जब पीछे आप रेफरेंस एक्टिवेट कर देंगे, अगर आप रेफरेंस एक्टिवेट नहीं करेंगे तो ये कोड नहीं चलेगा, ठीक है। अब o क्या है, o मेरा सिंपल ऑब्जेक्ट है, आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, बस ध्यान रखें कोई स्पेशल कैरेक्टर या किसी नंबर से हम स्टार्ट ना करें क्योंकि वो VBA के नेमिंग रूल्स के अगेंस्ट है। ये दो लाइन क्या करती हैं, ये आपकी मेमोरी में आउटलुक एप्लीकेशन क्रिएट कर देती हैं, ठीक है। अब जब आउटलुक एप्लीकेशन क्रिएट होगी उसके बाद क्या करना है, अब इस चीज़ को आइए समझते हैं। देखिए क्या होता है कि आउटलुक एप्लीकेशन में अब बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी क्लासेस हैं। क्लासेस का मतलब कि आप किस ऑब्जेक्ट के साथ क्या करना चाहते हैं। जैसे एक्सेल में वर्कबुक है, वर्कशीट है, रेंज है, चार्ट्स हैं, पिवट्स हैं।
outlook में तो ये सब नहीं होता है, आपको पता है outlook में बिल्कुल डिफरेंट कंसेप्ट है। outlook में क्या होता है, फोल्डर्स होते हैं, ईमेल्स होती हैं, अटैचमेंट्स होती हैं, कैलेंडर होते हैं, राइट। तो वहां पे उसकी हायरार्की के अकॉर्डिंग काम करेंगे। तो कुछ क्लासेस हैं जो हमें पता होनी चाहिए। आप एक तरह से समझें कि कुछ ऐसी चीजें हैं जो हमें पता होनी चाहिए जिससे हमें ये पता कर सकें कि अगर folder में काम करना है, ईमेल में काम करना है, अटैचमेंट के साथ काम करना है तो क्या किया जाए। तो outlook में आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट हायरार्की है, मैं आपको बताने जा रहा हूँ क्लासेस का। नेम स्पेस जो क्लास है ये क्या करती है, इसके थ्रू हम ये Excel VBA को बताते हैं कि हमें outlook के किस folder में जाना है, ठीक है। मतलब इनबॉक्स है, ड्राफ्ट है, सेंट है, जंक है या कोई सब folder है, ठीक है, वो भी हम करते हैं। अब ये बाय डिफॉल्ट होता है, ठीक है, सब फोल्डर्स पे नहीं होगा यूज, मैं ये गलत कह गया। एक्चुअली ये जो आपके बाय डिफॉल्ट फोल्डर्स हैं इनबॉक्स, ये जैसे इनबॉक्स, सेंट, ड्राफ्ट, ये जो भी हैं डिलीटेड आइटम्स, मैं आपको दिखाऊंगा आपको। इसके थ्रू हम ये बता देते हैं कि फोल्डर हमने कौन सा टारगेट करना है, ठीक है, पहली चीज़ ये होगी। तो अगर folder टारगेट करना है तो ये ज़रूर क्लास हम यूज़ करेंगे। उसके बाद जो भी आपका folder होगा वो आप folder class में डिफाइन करेंगे कि भाई आप बताएंगे ना कि मेरा folder क्या है, वो इनबॉक्स है या वो इनबॉक्स के अंदर कोई आपने खुद का folder create किया हुआ है, वो क्या है। तो ये इसलिए क्लास यूज़ होती है। मेल आइटम इसलिए गाइज यूज़ करते हैं जब भी आप मेल्स में काम करो। अब इसमें तो बहुत सारा काम है क्योंकि मेल्स के अंदर ही जाके तो अटैचमेंट देखनी है, तो हर मेल में हम जाएंगे एक एक करके, ठीक है, और चेक करेंगे उसमें अटैचमेंट है कि नहीं, इसीलिए मेल आइटम और अटैचमेंट क्लासेस यूज हो रही हैं, ठीक है। उसके बाद जब हम ये सब डिफाइन कर देंगे फिर हमारा मेन काम शुरू होगा। वो क्या, हम एक लूप चलाएंगे। तो प्लान क्या है, प्लान ये है गाइस कि आप folder इनबॉक्स डिफाइन कर दो, वीबी को बता दो इनबॉक्स में जाना है, और उसके बाद फिर हम एक लूप चलाएंगे। हम कहेंगे for each email in this folder. तो फॉर ईच एक बड़ा इंग्लिश का एक नॉर्मल वर्ड है, प्रोग्रामिंग भी ऐसे लिखा जाता है। फॉर ईच ईमेल मतलब हम हर ईमेल की बात कर रहे हैं। मैं चाहता हूं कि आप हर ईमेल में जाएं और चेक करें कि उसमें कौन सी अटैचमेंट है। तो दो लूप चलेंगे, एक लूप दूसरे लूप के अंदर लिखा जाएगा। पहले तो आप ये कहेंगे अगर आपके पास 10 ईमेल है कि ये 10 के 10 ईमेल्स पे मुझे जाना है, 1 2 3 4 5 6, एक ये लूप चल जाएगा। लेकिन एक से दूसरी ईमेल पे जाने से पहले ये भी तो देखना है कि उस पहले वाली ईमेल में कोई अटैचमेंट तो नहीं है, उसके लिए एक और लूप चलेगा। उसमें हम क्या कहेंगे, for each attachment in my email, क्योंकि अटैचमेंट तो ईमेल के अंदर ही होता है और ईमेल folder के अंदर होता है। तो क्या लूप बना, for each email in folder और उसके अंदर for each attachment in email. समझ रहे हैं आप, इस तरीके से। तो आइए इस पे बात करते हैं हम। तो outlook एप्लीकेशन क्रिएट करने के बाद मैंने आपको बताया था कि नेम स्पेस हम यूज करेंगे। इस तरह से नेम स्पेस यूज करते हैं, dim ons as outlook dot namespace और set ons equals to o dot get namespace MAPI message application platform interface. इसको यूज करने से क्या होता है कि जब आपने ये ऑब्जेक्ट ONS create कर दिया, आप ONS की जगह कुछ और भी लिख सकते हैं, ONS जैसे आप डॉट करेंगे तो देखिए क्या होगा, यहाँ पे एक हमें मेथड मिल जाएगा इस क्लास का, गेट डिफॉल्ट folder, ठीक है। ये क्या करता है, जब आप इसको ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं ये आपको ये बता देता है कि कौन से folder में जाना चाहेंगे आप। तो हम इसमें इनबॉक्स यूज करेंगे, लेकिन ये हम किसके आगे ये वैल्यू हम लिखेंगे, मतलब ऐसे लिख के आप नहीं छोड़ सकते कोड, क्योंकि ये folder है तो ये किसी वेरिएबल, ऑब्जेक्ट वेरिएबल आपको बनाना पड़ेगा। तो आप नेक्स्ट लाइन देखिए, मैंने उसमें यही किया है। मैंने कहा कि एक मेरा FOL नाम का ऑब्जेक्ट है और वो outlook dot folder की तरह ट्रीट होगा। तो जब आप यहाँ पे outlook dot लिखेंगे ना, आपको ये folder अपने आप दिख जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैंने कहा कि folder इक्वल्स टू किसके है, वही जो मैंने आपको अभी दिखाया, OL folder inbox. अब यहाँ पे मैं आपको एडवांस में पहले ही बता रहा हूँ क्योंकि आप लोगों के माइंड में ज़रूर क्वेश्चन आएगा। बहुत सारे लोग, हम सभी बल्कि, इनबॉक्स में कभी कुछ नहीं करते। इनबॉक्स में जो ईमेल्स आती हैं आप उनको हमेशा अपने फोल्डर्स में स्टोर करके रखते हो, और folder अलग अलग तरह के होते हैं, क्लाइंट वाइज मान के चलते हैं, राइट। तो अब जैसे ये मेरा डमी folder है, हो सकता है आप डमी folder पे काम करना चाहते हो, इसके अंदर की जो ईमेल्स हैं उसकी फाइल्स आप एक्सट्रैक्ट करना चाहते हो, तो फिर क्या, फिर ये लाइन तो चलेगी नहीं क्योंकि ये तो इनबॉक्स है, ये तो सिर्फ इनबॉक्स को टारगेट करेगा। तो आप इसको आगे मॉडिफाई करें ऐसे, यहाँ पे इनबॉक्स डॉट folder लिख दें, ठीक है, ये अपने आप ही दिख जाएगा आपको, ये वाला, ये folder. फोल्डर्स के बाद ब्रैकेट स्टार्ट करें और उसका folder का नाम लिख दें जो मैंने नीचे लिखा हुआ है, ठीक है, ये वाला लाइन, ठीक है। एक इसको ध्यान रखें, कमेंट करके रखें, ये सिर्फ आपकी एक्सप्लेनेशन के लिए है, कमेंट रखें ताकि ये लाइन ना रन हो, ठीक है। और अगर आप ये लाइन रन करेंगे, मतलब अपने folder में खुद जा रहे हैं, तो इसको कमेंट कर दें, डिलीट कर दें, आपको कमेंट करने की तो जरूरत ही नहीं है, राइट। तो ये folder तो एक ही डिफाइन होगा, या इनबॉक्स होगा या ड्राफ्ट होगा जो बाय डिफॉल्ट है, या उनके अंदर कुछ क्रिएट किया है तो फिर ये वाली लाइन यूज होगी, ठीक है। तो folder डिफाइन हो गया, हमारे कोड में मैं इनबॉक्स को टारगेट कर रहा हूँ। उसके बाद मैंने बताया था कि आप मेल आइटम क्लास यूज करेंगे मेल्स के लिए, तो ये दो लाइंस आपकी स्टैंडर्ड हैं, ये इस तरह से लिखी जाती हैं, dim omail as outlook dot mail item, set omail equals to o dot, o क्या है गाइस, आउटलुक, ठीक है। तो जब आप ओ लिखेंगे तो ओ के, देखो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ ओ डॉट क्रिएट आइटम, इस तरह से लिखा जाता है, क्रिएट आइटम ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे, ये दिख जाएगा आपको। ये लाइन लिखने का मतलब क्या है, ये लाइन लिखने का एक्चुअली मतलब ये है कि आप ये कह रहे हैं कि आपको मेल में डील करना है, इसमें अपॉइंटमेंट भी है, कॉन्टैक्ट भी है, मेल आइटम, बहुत कुछ है इसमें, तो हम ये मेल आइटम इसको यूज करेंगे, ठीक है। यही मैंने ऊपर किया हुआ है। इससे क्या होगा कि Excel VBA को ये पता लग जाएगा कि आज से ओमेल मेरा ईमेल है इस आउटलुक एप्लीकेशन का, ओ का, और FOL मेरा folder है जो इनबॉक्स होगा, सिंपल। उसके बाद ATMT कोई भी वेरिएबल उठा के outlook dot attachment की क्लास हम उसको डिफाइन कर देंगे। जब ये सब हमने डिफाइन कर दिया, अब हमारा कोड स्टार्ट होगा।
तो ये जो कोड है ये आपको समझना है। तो मैंने आपको बताया था पहले आप क्या करेंगे, पहले आप यही कहेंगे कि मुझे सारी ईमेल्स में जाना है, राइट। तो बड़े वाला लूप आपका यहाँ स्टार्ट होगा, फॉर ईच ओमेल। आपकी ईमेल क्या है गाइस, आप यहाँ ईमेल थोड़ी लिखेंगे, वो तो मैंने वैसे आपको समझाने के लिए कहा था ना, बट आपने ईमेल किसको डिफाइन किया हुआ है, ओ मेल को, तो ओ मेल आ गया। फिर वो ईमेल है कहाँ, folder में है, तो आप लिखेंगे in fol dot items, dot items folder आपका आइटम्स, folder items, FOL क्या है, FOL आपका ये folder है इनबॉक्स, ठीक है। तो यानी आप ये कह रहे हैं कि for each mail in my inbox और नेक्स्ट ओ मेल, यानी ये जो बड़े वाला लूप है, ये बड़े वाला लूप, ये फॉर ईच ATMT वाला आप भूल जाएं थोड़ी देर के लिए, ये क्या कर रहा है, ये आपका ये ध्यान रखेगा कि अगर आपके इनबॉक्स में 50 ईमेल हैं, 100 ईमेल हैं, ये एक एक करके उन पे जाएं, या किसी भी folder में, अगर आप यहाँ पे बस चेंज करना है आपको folder, ठीक है। लेकिन हमें सिर्फ ईमेल्स में थोड़ी जाना है, हमें ईमेल्स के बाद ये भी चेक करना है कि उनमें कितनी अटैचमेंट्स हैं। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसके अंदर एक और लूप लिख रहा हूं। इससे पहले कि आप अगली ईमेल पे जाएं, आप ये ध्यान रखें कि for each attachment in my that mail attachment, ठीक है ना, अटैचमेंट किस में पड़ी होगी, मेल में पड़ी होगी, लेकिन हो सकता है 2 अटैचमेंट हो, 3 अटैचमेंट हो। अटैचमेंट से मेरा मतलब जो फाइल्स आपको भेजी गई हैं वो कितनी भी हो सकती हैं, राइट। तो हम ये कहते हैं कि आप उनको भी चेक करो, for each attachment in omail dot attachment next attachment ATMT, ठीक है। तो क्या होगा, पहले ये छोटा लूप चलेगा। अगर आपके पास 10 ईमेल्स हैं, 2 ईमेल है मान के चलिए, एक में 5 अटैचमेंट है और दूसरी में 2 हैं, तो जब तक अगर वो 5 वाली ईमेल को चेक कर रहा है तो वो जब तक उस 5 वाली जो ईमेल है जिसमें 5 अटैचमेंट है, ये लूप 5 बार चलेगा। 5वीं बार चलने के बाद फिर ये नेक्स्ट ईमेल पे जाएगा और फिर दोबारा से जब लूप रन होगा तो नई वाली ईमेल में 2 अटैचमेंट्स पिक करेगा और उन्हें कर क्या रहा है, ये सेव एज कर रहा है। तो आप जब इसको ATMT यहाँ पे लिखेंगे ना, या जो भी आप ऑब्जेक्ट लिखते हैं, ऐसे जब आप लिखेंगे आपको इसका ये मेथड मिल जाएगा। इसीलिए तो ये क्लासेस हम यूज़ करते हैं ताकि ये हमें जो इनबिल्ट माइक्रोसॉफ्ट ने चीज़ें दी हैं हम इनको ईजिली यूज़ कर सकें। तो सेव एज फाइल जब आप करते हैं तो अगला पैरामीटर वो बोलेगा पाथ दे दो। ये पाथ आप अपने अकॉर्डिंग देंगे, मेरा पाथ आप बिल्कुल नहीं देंगे, ठीक है। मैंने डी ड्राइव में मेल folder क्रिएट किया हुआ है, मैं आपको अपने folder में लेके चलता हूँ, आप देखें यहाँ पे। सो मैं let's say assignment में जाता हूँ और यहाँ से मैं अपना डी ड्राइव उठाता हूँ। तो डी ड्राइव ये रहा मेरा, ये मेरा डी ड्राइव है और ये यहाँ पे गाइस आपको मेल folder दिखेगा, ये है folder, बिल्कुल ब्लैंक पड़ा हुआ है। तो folder आप अपने अकॉर्डिंग दें, इतना ध्यान रखें कि ये मेल के बाद बैक स्लैश ज़रूर आना चाहिए ये वाला, नहीं तो उसके अंदर नहीं जाएगा और फिर आप परेशान होंगे कि फाइल्स क्यों नहीं सेव हो रही हैं। और फाइनली सेव होना क्या है, जो भी फाइल का नाम होगा तो वो आप कैसे लिखेंगे, अटैचमेंट ATMT जो आपने लिखा है, जब आप इस पर डॉट लगाएंगे आपको फाइल नेम दिख जाएगा, यानी ये बता देगा कि वो फाइल क्या है, एक्सेल है, जो भी है, PNG है, सब आपको इसमें पता लग जाएगा, ठीक है। तो मैं इस कोड को रन करता हूँ फटाफट से, इसको हम रन करते हैं और अब देखते हैं कैसे ये कोड चलेगा। तो यहाँ तक तो आपको कुछ नहीं पता लगेगा, VBA यहाँ पे अपना काम कर चुका है, शुरू कर चुका है, यहीं से हम सब कुछ चेक करेंगे। तो अटैचमेंट पहली मेरी सेव होने जा रही है, क्योंकि किसी जो भी उसने ईमेल अभी पकड़ी है आपके इनबॉक्स folder में, आप देखें ये इनबॉक्स दिखा रहा है आपको, ठीक है ना, बिल्कुल सिंपल। तो इनबॉक्स folder में पहली अटैचमेंट उसने देखी होगी ईमेल में, ये है इमेज 001। मैं जैसे ही इसको F8 करता हूं, आप यहां देखें आपका इमेज आ गया। वाओ, देख रहे हो गाइस कितना ये पावरफुल कोड है। उसके बाद F8 दोबारा करें, एक और अटैचमेंट है मुझे लगता है उस ईमेल में, तभी ये वापस गया। अब कौन सी अटैचमेंट है, 002। ओके, फिर आपने रन किया, अब कोई अटैचमेंट है, चेक कर लेते हैं, अब कोई अटैचमेंट नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, ये लूप खत्म हो गया ऑटोमेटिक। अब बात आती है दूसरी ईमेल पे। अब VBA अपने आप आपके folder इनबॉक्स से दूसरी ईमेल पिक कर लेगा और अब उसके अंदर ये लूप चलना शुरू हो जाएगा। अगर उसमें इसे कुछ मिलता है तो वो इसको सेव करता चलेगा यहाँ पे, अगर नहीं मिलता है तो वो क्या करेगा, इस लूप से बाहर आके नेक्स्ट ईमेल पे चला जाएगा। तो ये सारा प्रोसेस ऐसे चलता रहेगा और आपकी ईमेल्स सेव हो जाएंगी। तो मैं अब यहाँ जाके इस कोड को फटाफट से F5 करता हूँ, इसको रन करते हैं और देखते हैं क्या होगा। आप देख रहे हैं मैंने रन किया और फाइल्स ऑटोमेटिकली अपलोड हो रही है यहाँ पे। फैंटास्टिक, राइट। तो ये गाइस बहुत पावरफुल कोड है, ठीक है, बहुत 10-15 मेरे ख्याल से 10-12 लाइंस का कोड है और आप इससे बहुत कुछ कर सकते हैं। ये पूरा कोड है आपके सामने, ठीक है, नीचे कुछ नहीं है, नीचे सिर्फ एंड सब है। तो ये कोड आप बिल्कुल लिखें और अपने इसमें चलाएं। इतने एक चीज़ का ध्यान रखें कि आप अगर इनबॉक्स में काम कर रहे हैं तो इनबॉक्स रखें, अगर ड्राफ्ट में काम कर रहे हैं तो यहाँ पे जब आप इस पे ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं, वैसे ड्राफ्ट पे हम लोग काम नहीं करते हैं बट मैं फिर भी बता देता हूँ, जैसे आप अगर ड्राफ्ट में काम कर रहे हैं तो यहाँ से जो भी आपका बाय डिफॉल्ट folder होगा वो चूज़ कर लें, ठीक है। डिलीटेड है, कॉन्टैक्ट है, ये सब हम नहीं करते, मोस्टली हम इनबॉक्स ही करते हैं। वैसे तो मुझे लगता है आप इनबॉक्स भी नहीं करेंगे क्योंकि इनबॉक्स में भी दुनिया भर की हमें ईमेल्स आती हैं, हम अपना एक folder क्रिएट करके रखते हैं। तो मुझे लगता है जो आपको लाइन यूज़ करनी होगी वो ये वाली करनी होगी, तो इस लाइन को बिल्कुल ना लिखें और ये वाली यूज़ करें। फोल्डर्स के बाद जो भी आपका folder है आप उसका नाम दे सकते हैं। आप लोगों में से बहुत भी ऐसे लोग भी होंगे जिन्होंने इसके अंदर डमी के अंदर एक और folder बनाया होगा, यानी सब folder बनाया होगा, सब folder के अंदर सब सब folder। तो कोई बात नहीं, बहुत सिंपल है। उसमें क्या करना है, अगर डमी के अंदर कोई folder है तो यहाँ पे दोबारा से फोल्डर्स लिख के ब्रैकेट स्टार्ट करके आप उसका folder का नाम दे दें, तो ये हो जाएगा inbox.folders dummy.folders और उसका नाम। लेकिन एक चीज का ध्यान रखें, ये इनबॉक्स के अंदर डमी मैं इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि मैंने ये इनबॉक्स के अंदर बनाया। अगर आपने ये folder ड्राफ्ट के अंदर बनाया है तो ये यहां से ड्राफ्ट हो जाएगा, draft.folders, ठीक है, ये folder define करेंगे आप, ठीक है। तो ये आपका एक छोटा सा कोड है लेकिन बहुत पावरफुल कोड है और इस तरीके से आप इससे अपनी फाइल्स को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो guys thank you so much, अपने आपका फीडबैक मिला मुझे आज, ठीक है, और हम इसमें आगे और वीडियोस हिंदी में अपलोड करेंगे और आप बहुत चीज़ें यहाँ से सीख सकते हैं और आपके फीडबैक का, आपके लाइक्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.